नमस्कार स्वागत आपका बूलता हिमाचल पार आज है 23 जनवरी 23 और हिमाच्वदिस की आज की सब्सक्राइब हम आपके लिए लिखकर आए हमेसे गिदर आप इस वीडियो को लाइक कर देजिगा चैनल पर नहीं जूड़े चैनल को आप सब्सक्राइब जूरूर करें आप पकांसे और कांसे वीडियो देख रहे हैं वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जुरूर बताएगा पीस है आज की सबसे वड़ी खावरे चार सीपेस को मिला विवागों का दायतव से एम और मंतियों के साथ किया अटेज प्रिमाजमतिस की सुकु सरकार में चार मोह के सच्च वो सेपेस समोल अलब्राक्टा रामकॉार असीस बुटेलता था कि सोड़ी लाल को विवागों का दायतव दिया गया है यह दायतव मों 17 सुक विंदर शिंग सुक की मनजूरी के बाद दिया गया है संदर सिंग ठाकुर को पहले ही विवागों का दायत्व दिया जा चुक है राइवार को मुक्य साची प्रबोस एक्सेन की उसे जार्यादी सुकंसार से प्यास मोल लालवराक्टा को बीदी संस्टीक का रहता था भागवानी विवाग रामकुमार को टी सीपी उद्योगा रा टेस्च किया गिया इसकी तैस्त ब्लाक्टा को विद्व विवाग के लिए मुक हमक्य संस्टीकर्य गिवाग के लिए द्योग मती सथा भागवानी विवाल के लिए रास्तवaren अबंब भाजवानी मंत demol होगी प्रियोजनाएं होगी स्ताफिद मोकेवंत्री सुक विंदर सिंग सुक उन्हें अधिकारियों को बर्थमान और जनीती में आवस्षिक बदलाव लाने और पांच मेगा वार्ट शम्ता की सभी सोर उर्जा प्रियोजनाएं खुली रखने की नदेश दिया है सरकार सोर उर्ज स्यांत्रों में निवेज भी करेगी सेम सुकुनि नर्देश दिये की बस दो जातेश चोबिस की अब दिकेद्रान प्रदेश वर्में फांसो मेगा वार्ट शम्ता की सोर प्रियोजनाएं हिमाच्वदेश और जानेगम लिम्टर एचपी पीसी एल की उसे स्ताफित की सुरू होगा हाथ से हाथ जूरो अबियान हिमाच्व कोंगरिस केंदर की मोधी सरकार के खिलाब मोर्चा खोलेगी कोंगरिस हाथ से हाथ जूरो अबियान 26 जनवरी से अराम करेगी ये प्रदेश वर्में एक माह तक चलेगा पार्टी केंद सरकार की बिफलता को लेकर लोगों तक संदेश पहुंचाएगी प्रदेश कोंगरिस के सैप रुबारी संजेदत ने बताए कि अभियान जिला मंडी के जोगिंदनागर से 26 जनवरी को अराम किया जाएगा प्रवंगरिस के पूरवादेक्स राउल गांदी के भाजोड यात्रा की काड़ी को आगे बिढाते हुए ये अभियान प्रदेश के निचल स्था तक लाया जाएगा शिमाचल करमचारी चाहन आयोग से करमचारों के तबालने पर जांच अजेंसिया नराज बहुशाची पेपर लिख मावने के बीच शिमाचल करमचारी चाहन आयोग के दो करमचारों को सेमला साचिबल हमें नुकती देने पर जांच अजेंसिया नराज है जांच एजेंस्यों की नराजगी के बाद आयोग के OST बसे सेवा दिखारी जिते अंदर सांच्टा ने सरकार को चेठी लिखी है इसके बाद हमसे सरकार से पूछ है कि जांच प्रेकरी एक बीच दोनों करमचारियों को आयोग से भारमुक रिलीव करना है या नहीं सरकार से जवा मिलने के बाद दोनों करमचारियों को आयोग से भारमुक किया साएगा ताब तक दोनों करमचारिय चायनायोग में सेवाएं देंगे परदेश के ट्राक ओपरेटरों को 31 माज तक गूर्ट स्टैक्स जम करवाने की छूट राजी सरकार ने हिमाचवदेश के ट्राक ओपरेटरों को 31 माज तक गूर्ट स्टैक्स जम करवाने की छूट दे दिया आज ये छूट लागू हो जाएगी जिन संचालकों के ट्राक बेना पर्मिट के खड़े हो गिए भी आब इस छूट के बाद ट्राकों की पासिंग और पर्मिट बना सकती है इसे लेकर मुक के संची साथे 14 रामकुमार ने ट्राक संचालकों के साथ बैठ कर उन्हें इसकी जानकारी दिया उन्होंने संचालकों को आसवासदी है कि 31 मार से पहले ट्राक संचालकों की सरकार के साथ बैट कर लंबित गुर्श टैक्स एकमुस्त जम कराने पर सेहमती बनाई जाएगी ताकि बिविश्य में ट्राक संचालकों कोई इसमस्या ना आए स्योंग किसान मंच की सरकार से मांग बोले बजट में बागवानों की मांगों को पूरा करने की गोसना करे सरकार किसानों बागवानों की मुद्धों को लेकर संगर सरात स्यूंग किसान मंच ने मुक्यमंत्री सुक विंदर सिंग सुक को वी सूत्री मांग पात्र बेज़ कर बाज़ट में मांगे पूरी करने की गोशना करने के अपील की है मांच ने मुक्य मंत्री से मांगूप पर चर्चक लिए किसान बागवानों के साथ जल्द बैट करने की मांग उठाई है स्यंग किसान मांच के स्योजक हरी चुहाना और सैल स्योजक संज चुहाने का है कि पिछली सरकार ने मांच की मांगूप की अंदेखी की है स्में डॉलाइ रेट की अदिसूफना पर ठीक है मैदात की तोलना सी ठीवाज जाए लगन जैसे पाड़ी राजियों में माल वाड़ा रेटा देखता है होता रहा है यानि एक बात तो साफ कर दीगी कि सरकार ने ट्राक मालकों के आर्ट केतों की रक्सा की तो अंदोलन थम जाएगा आना था यह अंदोलन और लंबा खिचेगा प्रारम बिक सेक्सा बिवाक्या देश स्कूल के समय में बंडारे बिवा और अन्य आयोजनों में खाना नहीं खा सकेंगे चातर सरकारी स्कूलों के चातरों को स्कूल समय के दुरान बंडारे बिवा और अन्य आयोजनों में खाना खाने पर रोक लगाई गी है मामले पर प्रारब में एक सेकसा विवाग की और से जारिन देस्तों में सपास्ट किये गए कि सेकस चात्रों को स्कूल के आजपास होने वाले बंडारे विवाग और अन्य आयोजनों में खाना खाने नहीं बेजेंगे स्कूलों में ये चात्रों को दोपैर का बोजन प्रोसा जाएगा मीटे मिल को लेकर वीवाग ने ने गायलाइन जारी किये वीवाग ने स्पष्ट किये किया दी इसके बाद भी ऐसे मामले सामने आये तो तो दोस्यों के खिलाफ कड़ी का रिवाई होगी रोलंबर भाई जी चात्रों को खाना खाने के लिए बिठाया जाएगा दरी पर चात्रों को बिठाया जाएगा इस तोरान स्कूल प्रसास उनको फॉल में ही चात्रों को खाना खिलाने के नदेस हुए है स्कूल के मैदान में बच्चों को खाना नहीं खिलाया जाएगा स्कूल के कीचन के अंदर किसी को भी जाने के अनुमती नहीं होगी खाना बनाते समय कर्मियों को डाल और सब्जियों को साफ कर अची तरह से दोने को कहा गिया है पानी की टंकी को भी महिने में दो बार साफ करना होगा किसी और स्त्रोट से पानी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा इसके अलावा स्कूलों को मेडे मिल की निगरानी के लिए एक कमेटी गर्ठित करने को कहा गिया है ये कमेटी इस पूरी प्रक्रिया पर नज़र रखेगी मेडे मिल को लेकर जारे कीगी गाईलाइन के तैत स्कूलों में केट नासिक दवाईों पर रोक लगाईगी है विवाग ने साब कहा है कि मेडे मिल के रासन को खराब होने से बचाने के लिए प्राक्रितिक उत्पादों को उप्योग करें किसी भी तरह की केट नासिक दवाईयों स्कूलों में ने रखी जाएगी पाइपो की ख्रीद पर नपिंगे अब सर्थ 600 क्रोड खर्च करने पर डिपटी सी एम ने दिये जाँच के अदेश पेचली सरकार में हुई पाइप ख्रीद की नई सरकार जाँच करवाईगी इसके लिए डिपटी सी एम मुकी सगने उत्री ने जाँच के अदेश दे दिया है पिछले दिनों डिपटी सी एम द्वारा कीगी बिवाग की स्मिक्स अबैटक में पाया गया था कि जाँच की बिवाग द्वारा जाजेवन मिसन के तायट दोलाग 14,327 मिट्रिक टान पानी के पाइप ख्री दे गए थे जिसमें से 45,944 मिट्रिक टान बिवाग के बंडारे में अनुप्योगी पड़ी है बिवागे सूती बताती की जाजेवन मिसन के तायट राजे को दिये गए तोले 14,000 क्रोड में से जाँच की बिवाग ने 2200 क्रोड रुपे के पाइप एले ही ख्रीद लिये है बिवागे बंडार में जो पाइप अनुप्योगी पड़े थे उनकी केमत क्रीब 600 क्रोड पे है फोदिर इस मामले पर उप्मो के मंतरी मुकेस अगिन उत्री ने माना है कि उन्होंने पाइप ख्रीद की जांच क्या देश दी है करी नोकरी 10 में पास यूबाँ को सुनेरा आपसर सी आई एसेप में निकली 451 पदों पर भरती जल्द करया बेदन चेंद्रे उद्योगे की सुरक्सा वालत CISF में कॉंस्टेवल ड्राइवर और कॉंस्टेवल ड्राइवर कॉम पांप उपरेटर के 451 पदों पर भरती निकली है इसमें से कॉंस्टेबल ड्राइवर के 183 पाद और कॉंस्टेबल ड्राइवर कॉंप पॉपरेटर 268 पाद है इन पादों के लिए इस उकम हीदवार आज यहनी 22 जनवर से अधिकारिक वेबसाइट CISF4Recruiter.in पर जाकर ओनलाइन अवेदन कर सकती है इन परों के लिए अवेदन करने वाले अव्यारती दसम्हें पास हवाँ उनके पास 12 ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए अवेदन करने के लिए अव्यारती के आईओ 18 से 27 साल के बीच होनी चाहिए इसके अलावा S.C. और S.T. बर के उमिदवारों को पांच और O.V.C. बर के उमिदवारों को तीन साल आयू में छूट मिलेगी अवेदन की सोर पे फीस रखी गी है S.C. S.T. के उमिदवारों से किसी भी प्रकार का वेदन सुलक नहीं लिया जाएगा खावर कुलू से इंसानियत सरमसार कच्रे के डेर में मिली नवजात बच्ची पुलीस जाँच में जूटी जिला कुलू में इंसानियत को सरमसार करने वाली गटना सामने आई है नगर परिश्द कुलो के ताहत हनुमानी बाग में एक नवजात बच्ची का साफ कच्रे के डिर में मिल है नवजात बच्ची को रात के अंदेरे में कोई कच्ची के डिर में फैंकर चला गया रहे वार सुबा नो बजे जब नगर परिशत की स्पाई करमचार एक कच्रा उठाने के लिए आये तो उन्हों ने यहां नवजात को कच्रे में पढ़ा देखा मामले की सूचना पुलीस को दे दी गी इसके बाद पुलीस टीमों के पर पोंच और गटनस्तल का जायजा लिया पुलीस ने गटनस्तल की बीडियोग्राफी और फोटोग्राफी भी की है इसके बाद सब को कच्रे में लेकर पोस्ट माटम के लिए कुल वास्ताल भीज़ा है यहां बच्ची के साब को रखा गया है साथ रेक पुलीस अदिक सकासी सर्मने काई कि पुलीस ने साब को कच्रे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीज़ा है पोस्ट माटम रिपोर्ट आने का इंतजार किया जा रहा है नवजात बच्ची को किसमे कच्च्रे के डेर में फैंक है प्रीस इसकी चान बीन कर लिया है उन्होंने काई कि नव्जाद बच्ची को कच्च्रे में फैंखने वालों पर कारेवाी कीज Romeo आएगी। चिनोर कि निचार कि बारों में खाई में गिरी कार दो की मौके पर मौत। चिनोर जी लखी निचार के एकलाब ये स्कूल मारकेस में इप बारो नाम की जगा पर एक काल्टो का दुगट नंगरास्त होगी है ये साथ से में कार्सवा दो लोगों की मौत होगी जबकि दो अने लोग अंबी रूप से गायल होगी है गायलों को प्राथ में कुपचार देने के बाद घनेरिया स्ताररामपुर के लिए रैफर कर दिया गया है बिजली बोर करमचारियों के जजबे को सलाम में डोडराकवार में तेन फुट बरफ आरिकेवीट बाल की बिजली बिजली करमचारियों के इस जजबे को मुक्यमंत्री सुक विंदर सिंग सुक कुने सलाम की है और सावासी दी है वही मुक्यमंत्री ने करमचारियों को प्रसास्ती पत्र देकर समानित की है बैद अपडेड हिमाचल के साथ जिलो में 24 जन्वारी को भारी वारिस और उलाविस्डी को लेकर अलर्ट जारी किया गया वहीं 24 जनवरी को प्रदेश में भारी बारिस और वर्फ वारी का ये रोलर जारी किया गया है ये अलाट सेमला मंडी चंबा कांगडा कुलू की नोरोल होस्पिती जिलों के लिए जारी किया गया है वारी बारिस और वफ वारी को देखते हुए स्तानी लोगों वो फ्रेटको के लिए एर्वाईजरी जारी की गी है। ट्रैकिंग पर जाने वाले प्रैको को ट्रैकिंग ना करने की सला दी गी है। गिलेश और ही तक समयनी नहीं हुए परिदिश में दूसों के क्रेब सर के औह यभी बांद है ऐसे बंद्ऩ केक शित्रों के लिए संफ पर कटा हुआ है इसके लावा केक शित्रों में बिजली अभी तक भी भाल नहीं हो पाई है वह पर्दिस के चार जोलों में खत्रे की संबावना जताई गी सुनो एंड एवलोंच श्टाडी एश्ट एवलिसमेंट पनाली ने चिताबनी जारी कर तुए कुलू लॉस्पी थी चंबा के पांगे और किनोर जिले में गिलेशी और हिमखंड गिरने की असंख़ जताई है पूल पर फोन और जूते रखकर रावी नदी में कूद गी नुवालिक पुलीस ने ब्रामत किया सब खिमाच्पदीस की जिला चंबा में एक नुवालिक लड़की द्वारा सनिवारात को रावी नदी में छलांग लगा कर आत्मते करने का मामला सामने आया पूलीस ने सोला गंटेक साच उपरेशन के वाद लड़की का साब रामत कर लिया है लड़की का साब प्रेल पूल से करीब एक किलोमेटर दूर उदेव पर नमकस्तान पर मिले है पूलीस ने साब को कबजे में लेकर कोश्ट माटम के लिए मेडिकल कोले चमबा भेज दी है मरेतक लर्की की पहचान स्तारा वर्सी पांगी निवासी के दोर पर हुई है मतायजारे की लर्की साध्यों की छुटियों में अपनी बुवा के घर चमबा आई थी पूर्ब मंत्री श्रेश वादवाज को टकर माने वाले आरोपी की हुई पहचान है पूरब मंत्री श्रेस वादवाज को टक्र माने के बाद फरार अरोपी की पैचान कर लीगी है गोविंद उमर 25 गोमा चोपाल निवासी चोटा सेमला में दुवाईयों की दुकान में काम करता है प्रारंबिक जान के मताबिक भी स्कूर्टी सेक रहा था देपकी सिकायद पर पुलिस मामले की जान कर रही है पुलिस ने अरोपी के खिलाप MB Act में कारेवाई की है एस में ने 500 ट्राक ओपरेटर नहीं दे पाएंगे बैंकों की केस्ट ACC स्मेंट प्लांट बंद वने से इस माँ बिलासपूर जेला ट्राक परिवैन सबा बरवाना के क्रीब 1500 ट्राक ओपरेटर बैंक की केस्ट नहीं दे पाएंगे अर्थिस दिन से स्मेंट प्लांट बंद है ओपरेटर हर दिन अपने हाग के लिए धाना प्लांट प्लांट को सुरू नहीं करते है तो ओपरेटर के लिए करज को चुकाना मुम्किन नहीं होगा ओपरेटर के लिए एसी सी एक मातर माद्य में जिससे इनकी आर्थ की चलती है बठेयाद की कातला पंचायद में आग लगने से मकान राख परिवार ने पुडोसी के घर में लिया आस रहे बठेयाद की कातला पंचायद में रहेवार को आग लगने से एक स्लेट पोस्त मकान राख हो गया है जानकारी के अमसार ये आगर ठेड़ा नहाना निवासी छजुराम पूतर चार राम के घर में अचानक लगी कातना के समय घर में कोई भी सदसे मौजूद नहीं था घर के सदसे आपने केतिवारी और मालमवेसी के कारे में जोटे थे तो यह थी आज की सबसे वड़ी खावरे हमेसा कितरब आप इस वीडियो को लाइक कर देजीगों और आप कहां से और कहां सकी वीडियो देख रहे है वो आप हमें कमेंट बोक्स में कमेंट करके जूरू बताएगा और अगर आपका कोई सवाल है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताई Mario उसकी जानकारी उस सवाल और उस सवाल से समनति जानकारी हम आपको अपला लवक पुरणिकी कोर्सिस करेंगे तो हमारे चैनल बोलता ही मातिल को आप सब्सक्राइब कर दी नमस्क्राइब जय वारत